नमस्कार, मेरा नाम Dr. Shruti Tandon है। मैं राजकीय मीरा कन्या महाविद्यालय उदयपुर में समाजशास्त्र विभाग में सहायक आचार्य के पद पर अपनी सेवाएं दे रही हूँ। आज समाजशास्त्र के जिस महत्वपूर्ण संबोध के विषय में आपसे बातचीत करूंगी, वो ना सिर्फ समाजशास्त्र में एक महत्वपूर्ण संबोध है, बल्कि हम सभी के जीवन में एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। ये कहना गलत नहीं होगा कि इसी संबोध के कारण व्यक्ति एक सावयव शरीर से सामाजिक मानव बनता है और इस प्रक्रिया को समाजीकरण के नाम से जाना जाता है। अंग्रेजी में इसे सोशलाइजेशन कहते हैं। यानी आज हम बात करेंगे समाजीकरण के विषय में। जिस समय एक बालक जन्म लेता है वो मात्र एक सावयव शरीर होता है, अस्थि मांस से बना एक ढांचा। ना तो वो सामाजिक होता है, ना ही समाज विरोधी होता है। यानी ना उसे हम सामाजिक कहेंगे, ना असामाजिक कहेंगे और ना ही गैर सामाजिक कहेंगे। लेकिन जैसे जैसे बालक बड़ा होता है, परिवार के सदस्यों के बीच, समाज के सदस्यों के बीच रहता है, वह सीखता है। इस सीखने में सम्मिलित हैं संस्कृति के सभी तत्व, रहन सहन, खान पान, व्यवहार, तीज त्योहार, प्रथाएं, परंपराएं, समाज स्वीकृत मूल्य। और इस प्रकार से ताउम्र ये सीखने की प्रक्रिया चलती रहती है, जिसे समाजशास्त्र में समाजीकरण के नाम से जाना जाता है। इस समाजीकरण की प्रक्रिया के कारण ही एक बालक सामाजिक और सांस्कृतिक क्षेत्र में प्रवेश कर पाने में संभव हो पाता है। इस समाजीकरण के प्रक्रिया के द्वारा ही एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक संस्कृति का हस्तांतरण होता है। जन्म के समय बालक में नेचुरल इंस्टिंक्ट्स होते हैं, मूल संवेग होते हैं और उन संवेगों को परिष्कृत करने की जो प्रक्रिया है वह समाजीकरण के द्वारा ही संभव हो पाती है। इस प्रकार से समाजीकरण वह प्रक्रिया है, यूं कहें कि समाजीकरण सीखने की वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा बालक एक सावयव शरीर से सामाजिक मानव बनता है।
एक और बात ध्यान देने की है कि सीखना जो कि उपयोगी हो और जिसके द्वारा एक बालक समाज का महत्वपूर्ण और प्रकार्यात्मक सदस्य बनकर के सामने आता है, वह सीखना ही समाजीकरण की प्रक्रिया के अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है। क्योंकि जन्म के समय उन मूल संवेगों को परिष्कृत करके ही समाजीकरण की प्रक्रिया के द्वारा मानव सामाजिक व्यवहार करना सीखता है, लोगों के बीच रहना सीखता है और अपनी परिस्थिति से अनुकूलन करना सीखता है। इस प्रकार ये प्रक्रिया जन्म से प्रारंभ होती है, क्योंकि जन्म लेते ही बालक का संपर्क समाज से, दुनिया से होना प्रारंभ हो जाता है और मृत्यु पर्यंत चलता रहता है। व्यक्ति अपने जीवन में असंख्य भूमिकाएं निभाता है और उन सब भूमिकाओं को निभाने के लिए उसे सीखना होता है और ये सीखना ही समाजीकरण की प्रक्रिया के द्वारा संभव हो पाता है। इसीलिए ये आजीवन यानी लाइफ लॉन्ग चलने वाली प्रक्रिया कहलाती है। समाजीकरण वह प्रक्रिया है, सीखने की वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा समाज स्वीकृत व्यवहारों, मूल्यों और आदर्शों को बालक सीखता है और आत्मसात करता है। लेकिन ये सीखना यूं ही नहीं हो जाता, यानी कि समाजीकरण की प्रक्रिया के कुछ आवश्यक तत्व होते हैं जिनके बगैर समाजीकरण संभव नहीं हो पाता। अगर हम उन तत्वों की बात करें तो ये सारे तत्व आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। एक के बगैर दूसरा का और दूसरे के बगैर तीसरे का अस्तित्व यूं तो स्वीकार किया जा सकता है, लेकिन संपूर्ण रूप से वो कार्य नहीं करता है। इसलिए इनमें आपसी तालमेल होना समाजीकरण के लिए आवश्यक है। तो अब बात करते हैं समाजीकरण के आवश्यक तत्वों की। सबसे पहले बात मैं करना चाहूँगी अंतरक्रिया की। समाजीकरण के लिए अंतरक्रिया होना बेहद आवश्यक है। देखिए, जैसे ही एक बालक जन्म ले रहा है और जन्म के बाद परिवार के सदस्यों के बीच में आता है, तो वो अपने जैसे ही जीवों के बीच में आया है और जैसे ही उसका संपर्क अपने परिवार के सदस्यों के लोगों से होता है, वो वैसा ही व्यवहार उनको देख देख करके सीखना शुरू करता है, क्योंकि उसके बाद यानी जन्म के पश्चात बालक की अंतरक्रिया परिवार के सदस्यों के संग प्रारंभ हो जाती है।
और इस अंतरक्रिया में, अंतरक्रिया को बढ़ाने में या अंतरक्रिया के होने में जो एक महत्वपूर्ण पक्ष है वो समाजीकरण का दूसरा आवश्यक तत्व कहला, कहलाया जाता है और वो है संचार यानी कि भाषा। शायद इसीलिए कहा जाता है बच्चों के सामने अच्छी भाषा का प्रयोग करें, क्योंकि बच्चे बहुत जल्दी सीख लेते हैं। सीखते तो आप और हम जैसे वयस्क भी हैं, लेकिन फिर भी इस बात का भान रहता है कि क्या करना समाज उपयोगी है, क्या करना समाज उपयोगी नहीं है। लेकिन जब एक बालक जन्म के बाद परिवार के सदस्यों में सम्मिलित होता है, तब वह धीरे-धीरे इन बातों को सीखता है कि क्या करना समाज स्वीकृत है जिससे कि उसे पुरस्कार प्राप्त हो, और क्या करना समाज स्वीकृत नहीं है जिससे कि उसे दंड मिलेगा। इसीलिए इस कार्य में संचार या भाषा एक और महत्वपूर्ण तत्व के रूप में दिखाई देती है। तो जब दो या दो से अधिक व्यक्तियों के बीच में अंतरक्रिया होती है, अंतरक्रिया संचार या भाषा के द्वारा होती है और उसे भावात्मक स्वीकृति मिलती है, तब जाकर के समाजीकरण की प्रक्रिया सुचारू रूप से संपन्न होती है। यानी व्यक्ति भी इसे स्वीकारता है कि वह कार्य जिसके करने से समाज में उसकी प्रतिष्ठा बनी रहेगी और बढ़ेगी, वह उस कार्य को करने के लिए बारंबार प्रेरित होता है और इस प्रकार से वह समाज का एक उपयोगी सदस्य, एक प्रकार्यात्मक सदस्य बनकर के सामने आता है। और जब एक बालक इस प्रकार का व्यवहार करता है तो यकीनन समाज में उसकी एक अलग पहचान बनती है और वह अपने सामाजिक कर्तव्यों का निर्वहन अच्छे ढंग से कर पाता है। इसीलिए समाजीकरण के आवश्यक तत्वों में हम अंतरक्रिया को, संचार या भाषा को और भावात्मक स्वीकृति को सम्मिलित करते हैं। लेकिन समाजीकरण इन तत्वों से प्रारंभ होता है, लेकिन उसके पीछे जो उद्देश्य हैं वो भी कुछ विशिष्ट रूप से पहचान रखते हैं। ब्रूम और सेल्जनिक ने चार प्रमुख समाजीकरण के उद्देश्यों की बात करी है, जिसके विषय में मैं आप लोगों को साझा करना चाहूँगी ये विचार। तो पहली उनके द्वारा दिए गए उद्देश्यों में हम बात और तथ्य जो रखेंगे वो है आधारभूत नियमबद्धता का विकास। यानी कि समाज का जो परिवेश है वो एक निश्चित नियम व्यवस्था से चलता है, एक नियमावली से चलता है, जिसे हम डिसिप्लिन या डेकोरम के नाम से जानते हैं।
और हर परिवार चूँकि समाज का ही सदस्य है, इसीलिए वो उन आधारभूत नियमों का पालन करता है, अपने जीवन में उन्हें उतारता है और ये प्रयास करता है कि अपने परिवार के सदस्यों में भी उनका संचार हो। और शायद इसी कारण से संस्कृति एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक चलने वाला वो सीखा गया व्यवहार है जिसमें हमारी मूल्य, प्रथाएं, परंपराएं सब कुछ सुरक्षित रहती हैं और समाज की आधारभूत नियम व्यवस्था बनी रहती है। तो समाजीकरण के उद्देश्यों के अंतर्गत आधारभूत नियमबद्धता का विकास सम्मिलित किया गया है, जिसके तहत यही प्रयास किया जाता है, इस प्रयास के द्वारा ही समाजीकरण किया जाता है कि जो आधारभूत नियम है समाज के, जो कि समाज की व्यवस्था को बनाए रखने में सहयोग करते हैं, वो सदैव बने रहें। समाजीकरण के दूसरे उद्देश्य के बारे में अगर हम कहना चाहेंगे तो हम बात करेंगे व्यवहारों में अनुरूपता की। देखिए, समाज में सभी के लिए, हर व्यक्ति के लिए कुछ डूज और डोंट्स निर्धारित हैं, यानी क्या करना है, क्या नहीं करना है। सामान्य तौर पर इसकी जानकारी जो हम कहते हैं व्यक्ति को होती है, ये जानकारी, ये व्यवहार यूं ही नहीं पता चलता, बल्कि समाजीकरण की प्रक्रिया के द्वारा सीखा और सिखाया जाता है ताकि समाज में व्यवहारों में अनुरूपता बनी रहे। शायद यही कारण है कि खुशी और दुख के आंसू को पहचानना व्यक्ति के लिए सरल होता है, क्योंकि वो जानता है किस परिस्थिति में व्यक्ति किस प्रकार का व्यवहार करेगा, और यह जानना समाजीकरण की प्रक्रिया के द्वारा ही संभव हो पाता है, जिसमें वह व्यक्ति के व्यवहारों को सीखता है और व्यवहारों की अनुरूपता बनाए रखने के लिए ही समाजीकरण की प्रक्रिया सुचारू रूप से चलाई जाती है। समाजीकरण का एक और उद्देश्य है सामाजिक भूमिकाओं को निभाने की सीख देना। जैसे ही एक बालक ने जन्म लिया, उसकी परिस्थिति और उससे जुड़ी उसकी भूमिका निश्चित और निर्धारित हो गई। अब उस परिस्थिति के अनुरूप उस बालक को व्यवहार करना है, अपनी भूमिका का पालन करना है और ये प्रयास करना है कि अपनी भूमिका को इस श्रेष्ठ तरीके से निभाए कि किसी प्रकार की कोई शिकायत ना हो, ना उसको स्वयं और ना ही समाज को उससे, बल्कि ये प्रयास किया जाता है कि वो अच्छे से अपनी भूमिकाएं निभाए ताकि वो दूसरों की भी मदद कर सके और समाज का एक प्रकार्यात्मक सदस्य बनकर के सामने आ सके। इसीलिए सामाजिक भूमिकाओं को निभाने की सीख समाजीकरण की प्रक्रिया के द्वारा ही दी जाती है कि किस तरीके से आपको समाज में एक उपयोगी सदस्य बनना है, जहां आपको प्रेम, सहयोग, सद्भावना, सहिष्णुता जैसे सामाजिक गुणों को अपना करके अपना सामाजिक जीवन व्यतीत करना होता है। इसीलिए ही समाजीकरण का यह एक महत्वपूर्ण उद्देश्य है। साथ ही साथ क्षमताओं का विकास करना भी समाजीकरण के उद्देश्यों में सम्मिलित किया जाता है। व्यक्ति के अंदर अनंत क्षमताएं हैं और हर व्यक्ति के अंदर एक विशिष्ट क्षमता भी है। उस क्षमता को पहचानना, उसे निखारना, उसे बढ़ाना, यह जिम्मेदारी परिवार के सदस्यों की है, व्यक्ति की स्वयं की है और समाज के सहयोग की है। और इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है समाजीकरण की प्रक्रिया, जिसके द्वारा व्यक्ति अपनी क्षमताओं को पहचानता है और उसके आधार पर ही अपने जीवन में महत्वपूर्ण परिवर्तन करके उनका सदुपयोग कर समाज में सहयोग करता है। अब बात करते हैं समाजीकरण की विशेषताओं की। यूँ तो अनेकों अनेक विशेषताएं हैं समाजीकरण की प्रक्रिया की, लेकिन फिर भी उन्हें कुछ नियमबद्ध रूप से अगर हम एक्सप्लेन करने का प्रयास करते हैं तो कुछ विशिष्ट विशेषताओं की बात यहाँ पर मैं ज़रूर करूँगी। सबसे पहले बात करते हैं सीखने की प्रक्रिया की। जी हाँ, जब से ये बातचीत शुरू हुई है, या यूँ कहूँ समाजीकरण की प्रक्रिया की शुरुआत ही सीखने की प्रक्रिया के रूप से ही जानी और पहचानी जाती है। यह एक वो प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति सामाजिक प्राणी बनता है, सामाजिक मूल्यों को सीखता है, सामाजिक आदर्शों को अपनाता है, उनको आत्मसात करके उनका अनुकूलन करता है। इसीलिए ही ये प्रक्रिया ताउम्र चलने वाली प्रक्रिया है। जब एक बालक जन्म लेता है तब उसे सिखाया जाता है किस तरीके से बड़ों से बात करनी है, मेहमानों से बात करनी है, अपनों के संग व्यवहार करना है, बाहर से कोई मेहमान आए तो उसके संग कैसा व्यवहार करना है। जैसे जैसे बच्चा थोड़ा बड़ा होकर के मित्र मंडली समूह के बीच में जाता है, वो कंपटीशन सीखता है, वो उनके संग भी व्यवहार करना सीखता है, छोटी सी लड़ाइयाँ अगर होती हैं उन्हें भी सुलझाना सीखता है और अपने क्रोध पर, अपने कुछ ऐसे संवेगों पर नियंत्रण करना सीखता है जो कि समाज में उसके व्यवहार को अच्छा सिद्ध नहीं करते हैं। जैसे ही युवावस्था तक बालक पहुंचता है, अपने आप अपनी नई भूमिकाओं को निभाने के लिए उसे नए वातावरण को स्वीकार करने के लिए भी सीखना होता है। अपना व्यवहार कैसे संयमित और सुरक्षित रखे, ये ता उम्र वो सीखता है जब वो युवा अवस्था से प्रौढ़ावस्था और वृद्धावस्था तक पहुंचता है। इसीलिए यह आजीवन चलने वाली प्रक्रिया कहलाती है। सीखने की वह प्रक्रिया जो आजीवन चलती है, क्या हम यूँ कहें आजन्म चलने वाली प्रक्रिया है, वह प्रक्रिया ही समाजीकरण की प्रक्रिया कहलाती है। एक अन्य विशेषता के रूप में हम समाजीकरण की विशेषताओं की बात करें तो वो है आत्म का विकास। जी हाँ, डेवलपमेंट ऑफ सेल्फ, यानी कि आत्म यानी स्व के बारे में, खुद के बारे में जानना। जब हमने समाजीकरण के उद्देश्यों की बात की थी तो हमने बात करी थी क्षमताओं के विकास का उद्देश्य होता है समाजीकरण का। तो ठीक उन क्षमताओं को पहचान करके व्यक्ति अपने स्व का विकास करता है, अपने आत्म का विकास करता है, अपने सेल्फ को डेवलप करता है, जिससे कि वो एक कॉन्फिडेंट पर्सनालिटी बने, एक ऐसी पर्सनालिटी बने जो कि हेल्पफुल सिद्ध हो। उसके द्वारा किया गया प्रत्येक कार्य खुद के लिए भी, परिवार के लिए भी और समाज के लिए भी लाभकारी सिद्ध हो और उसके द्वारा किया गया कार्य उसको भी संतुष्टि प्रदान करे और समाज में भी एक लाभप्रद स्थान प्राप्त करे। तो आत्म का विकास भी इस प्रक्रिया के द्वारा ही संभव हो पाता है। हम बात करते हैं अगर समाजीकरण की एक अन्य विशेषता की, तो वो जुड़ी हुई है समय और स्थान से। जी हाँ, समय और स्थान सापेक्ष कहलाती है समाजीकरण की प्रक्रिया। देखिए, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो शायद पूर्व समय में समाज की आवश्यकताओं के अनुरूप रही हों, तब उनकी आवश्यकता हो, इसलिए उन्हें स्वीकार किया गया हो। लेकिन धीरे-धीरे उन बातों ने, उन आदर्शों ने समय में अपना, समाज में अपना स्थान बदला। इसीलिए जिस समय में और जिस जगह पर जो व्यवहार समाज द्वारा स्वीकृत है, उसी को ही सिखाया जाता है। आज कंप्यूटर का युग है, इस बात से आप और हम सभी बहुत अच्छे ढंग से वाकिफ़ हैं कि हम भी इस कंप्यूटर के युग में इस व्यवस्था के कारण ही जुड़े हुए हैं। तो कंप्यूटर सीखना आज ना सिर्फ बच्चों के लिए ज़रूरी हो गया है, बल्कि आप देखिए वृद्धावस्था के भी कई ऐसे उम्रदराज लोग हैं जो आज सीख रहे हैं, क्योंकि आज कंप्यूटर चाहे वो नेट बैंकिंग के रूप में हो या किसी भी ऐसी घर से बिल पे करने की आवश्यकता के रूप में हो, किसी भी ऐसे आवश्यक कार्य के रूप में हो, जहाँ नेट का प्रयोग किया जा रहा है, तो नहीं सीखना थोड़ा मुश्किल में डाल सकता है, तो व्यक्ति यहाँ भी सीखता है, जो कि समय और स्थान अपेक्षित होता है, यानी उसके सापेक्ष है। उससे अपेक्षा की जाती है कि वह जिस समय में है, जिस स्थान पे है, उसके अनुरूप व्यवहार करे, ताकि समाज का वह उपयोगी सदस्य बन करके सिद्ध हो। इसीलिए ही समाजीकरण की विशेषता में हम उसे समाज का प्रकार्यात्मक सदस्य बनने की प्रेरणा देते हैं। अगर समाज का प्रकार्यात्मक सदस्य बनकर के एक बालक सामने आएगा, तभी उसके द्वारा किया गया प्रत्येक कार्य समाज में सहयोग, शांति, सहिष्णुता को बढ़ावा देगा। और समाज में सहयोग, शांति को बढ़ावा देने के साथ ही साथ सबसे पहले व्यक्ति स्वयं में संगठित होगा, गठित होगा, अपने चरित्र का निर्माण करेगा। और इन सब बातों के लिए आवश्यकता है उन मूल्यों और आदर्शों की जो कि बालक को विपरीत समय में भी दृढ़ बनने की प्रेरणा देते हैं। और जब इन मूल्यों का विकास बालक में होता है तो यकीनन उसका हर कार्य समाज में एक प्रकार्यात्मक सदस्य बनने के रूप में सहयोगी सिद्ध होता है। संस्कृति को आत्मसात करने की प्रक्रिया समाजीकरण है। जी हाँ, संस्कृति को आत्मसात और संस्कृति का हस्तांतरण दोनों ही समाजीकरण के द्वारा ही संभव हो पाता है। ये विचारने की बात है कि जब एक बालक जन्म ले रहा है तो खुशियाँ मनाई जाती हैं, यानी कि भारतीय समाज और संस्कृति में तो संस्कारों का बड़ा पहचान विशेष स्थान है। तो संस्कृति के सोलह संस्कार बालक को उसके गर्भ में आने से ही उनकी जानकारी उसे दी जाती है और उसके बाद मृत्यु पर्यंत संस्कारों की श्रृंखला से वो बंधा हुआ रहता है। और एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक रीति रिवाज, त्योहार, प्रथाएं, परंपराएं, गीत संगीत, नृत्य, ये सारी शैलियाँ, ये सारे जीवन के जो स्वाद हैं, उन सारी बातों की जानकारी उसे संस्कृति के माध्यम से सीखने के द्वारा सीखा गया व्यवहार बनकर समाजीकरण की प्रक्रिया के तहत ही दिया जाता है। जब एक बालक जन्म लेता है, उसके पश्चात जिन त्योहारों से, जिन प्रथाओं से उस महिला को गुजरना होता है, बालक भी कहीं ना कहीं उसका साक्षी बनता जाता है। जैसे जैसे वो बड़ा होता है, अनेक तीज त्योहार में खुद भी सम्मिलित होता है और उन तीज त्योहारों में सम्मिलित होने के दौरान वो इन बातों को सीखता है कि क्या बातें करने से समाज में सहिष्णुता बनी रहती है, वसुधैव कुटुंबकम की परंपरा बनी रहती है और हम सभी के विकास को साथ में लेकर के चलने की प्रेरणा से प्रेरित रहते हैं। और यकीन मानिए, इन सभी बातों को अपने जीवन में आत्मसात करने के बाद जो व्यवहार किया जाता है वो कई बार मुश्किल सा प्रतीत हो जाता है, लेकिन अंत में सारगर्भित रूप में वही व्यक्ति की प्रतिष्ठा और पहचान बनता है। इन सब बातों की सारी विस्तार से जानकारी छोटे-छोटे पदों में, छोटे-छोटे मौक़ों पे परिवार के सदस्यों के द्वारा दी जाती है, मित्र मंडली के द्वारा दी जाती है, समाज के सदस्यों के द्वारा दी जाती है। इसीलिए संस्कृति जो कि मानव का सीखा गया व्यवहार है, वो एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी को हस्तांतरित इसी प्रक्रिया के द्वारा होता है और साथ ही साथ व्यक्ति अपनी संस्कृति को आत्मसात इसी समाजीकरण की प्रक्रिया के द्वारा करता है। इसीलिए यह कहना कहीं गलत नहीं है कि समाज का, संस्कृति का एक प्रकार्यात्मक सदस्य बनना एक बालक को समाजीकरण की प्रक्रिया के द्वारा जन्म से ही सिखाया जाना प्रारंभ होता है और मृत्यु पर्यंत वो इस प्रक्रिया का सदस्य बन करके, सीख करके समाज के लिए उपयोगी सदस्य बनकर सिद्ध होता है। इसीलिए जीवन का ऐसा कोई चक्र नहीं है, ऐसा कोई सोपान नहीं है जिसमें कि बालक सीखता नहीं है। इसलिए हर सोपान में, उम्र के हर पड़ाव में बालक सीखता है, चाहे वो उसकी जन्म की अवस्था हो, उसकी बाल्यावस्था हो, युवावस्था हो, प्रौढ़ावस्था हो या वृद्धावस्था हो। इस प्रकार समाजीकरण वह प्रक्रिया है जो आजीवन चलती है और इसके द्वारा व्यक्ति, बालक समाज का एक उपयोगी प्रकार्यात्मक सदस्य बनकर के सिद्ध होता है।